वालों वेल्कम फ्रेंट्स आज की वीडियो माईक्रोफ एकसेस को लेकर के है और एकसेस में वन टू मेंटी और वन टू वन रिलेशन सिप के बारे में डिसकस करेंगे ठीक है तो कि पूछा भी गया है सवाल आज मैं दूँगा और आज आपको यही बताऊंगा कि कैसे वन ट चलते है और सब्सक्राइब करेंगे सेसे अब यहां अब आपको नजर आएगा इस क्या खासियत है यहां इसके कैसे बताता हूं एक का नाम आपको देदेना ठीक है जैसे स्टूडन्ट कर दिया है तो यहां पर रिखिया कर नहीं थateg कर दिया को तो होगया है थे कर दिया है ठीक है लिए है तो तो यहां पर प्राइस तो प्राइप को करेंशी रखेंगे जैसे कि आप जानते ही हैं तो यहाँ पर करेंशी कर लिजिएगा यह करेंशी डियोट्ब आपको मिल जाता यह पर इसके था Guard यहाँ पर कर लेंगे यह से double मनाएंगे तो यह दी कर दिया double हो जाएगा यह ठेक है और यहां पर अब total calculate करना है total कैसे कल्कुलेट का अच्छा यहां पर तो प्लॉडक्ट यहां पर प्लॉडक्ट कि यहां पर कर देता हूँ प्लॉडक्ट चल जाएगा ठीक है तो यह से multiply कर दिए और यहां से यहां से क्लिक करेंगे तो अब देखेंगे कि यहां पर आपका काम हो जाएगा यहां पर पहले इस field को मैं delete कर देता हूं यहां से cut करता हूं फिर वापिस से total लेता हूं क्योंकि short text already आ गया था यहां पर अब यहां से इसक यहां से व्यूप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे, यह कुछ इस तरीके से आ जागा, सिनेरियों कुछ ऐसा आ रहा है देख सकते हैं, अब यहां पर product ID को मैंने बना है primary की, देखें यह primary की यहां पर आपको कीइसी नजर आ रही होगी, यह primary की है, ठीक है, तो database में काफी मा प्रोड़क्त डालेंगे स्टिक और माले सुगर 45 और किलो है साथ किलो की बात प्रूप अपने आप कील्क रैटर रहे है ठीक है तो यहां पर बात हो रही है लाइक सब्सक्राइब refined तो यह refined जो है 150 पर लिटर है और 7 लिटर लिया तो 7 लिटर का प्राइस अपने आप आएगा ठीक है mustard oil mustard oil हो गया तो यहाँ पर mustard oil की प्राइस आएगी 130 पर डाल दिया और बाकी चीजे अपने आप आएगी जहाँ खाली quantity डाल दिए ठीक है आ रहा है ना तो यह इस तरीके से हो जाएगा अब यह तो 8 table हो गई है लेकिन 1 to 1 relationship के लिए दूसरी भी तो table चाहिए होगी हमें तो यहाँ से दूसरी table बनाएगे तो table पर जाएगे और यहाँ से view पर जाएगे प्राइमरी की ठीक है और इसे रख रहा हूँ text data ठीक है और यहाँ पर क्या लूँगा यहाँ पर मैं लूँगा product id तो product underscore id जैसे वहाँ लिखा था वैसे ही लिखेंगे ठीक है यहाँ पर हम short text नहीं नमबर भी ले सकते हैं तो यह नमबर कर दिया तो देखिएगा इस वाले table में जो की product वाली थी देखिए मैं दिखा देता हूँ इसमें product id को primary की बनाया लेकिन second वाले table में हमने product id को primary की नहीं बनाया है हमने customer id को primary की बनाया है और यहाँ पर क्या करते है name of customer करते है ठीक है तो यह लिखा name underscore of customer तो यह हो गया name of customer ठीक है यहां पर जो है आप customer ID डाल सकते हैं ठीक है तो यहां पर c01 माली जे customer ID है और customer का नेम यहां पर आएगा यह main table है customer वादी ठीक है तो यहां customer का नेम आजाएगा जैसे customer का नेम है ठीक है और यहां पर product ID तो इसके according आएगी तो यहां पर product ID के लिए हम one डालेंगे ठीक है तो यह यहां पर कर दिया एप इसी तरीकसे यहां पर आयगा तो यह जोगा WhatsApp में गु का आ Smithsonian होगा यहां पर दीज करण सकते हैं तो यहां पर रिलेशनिप होती है जो की एक यह कैसे अगा लाएं पर यहां पर रेलेशनमसीप मिलेगा चले जाएएगा और यह दोनों table को drag करके यहां लाईएगा शायद आप 2007 यूज़ करेंगे तो उपर ही आपको देख जाएगा और उसे add कर वा लेंगे आप ठीक है और इस तरीके से अगर 2021 यूज़ करते हैं तो ऐसे कर सकते हैं ठीक है अब यहां पर यह इस तरीके से हो जा रहा है देख सकते हैं दोनों आट पर टेबल लेकिन जब one to one relationship की बात आती है ठीक है वन तो मैंने को कई बार बता चुका हूँ लेकिन जब one to one relationship की बात आती है तो इसमें हम कैसे क्या कर सकते हैं उसको एक बार देख लिए तब हम one to many पे चलते हैं ठीक है ना अब यह दोनों टेबल तो बन चुकी है और relationship भी हम create कराने के काफी करीब है लेकिन यहाँ पर आते हैं customer वाले टेबल पर एक बार जड़ा देखते हैं यहाँ पर जो product ID है अगर नीचे आते हैं तो yes duplicate उपके दिया है ठीक है यहाँ नीचे देखे यह जो general lookups आपको आइडी में तो यहाँ पर इसे हमें duplicate नहीं होने देना है ठीक है इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर क्या कर देखे यह जैसे customer ID है तो यहाँ पर C03 कर दिया और यहाँ पर रोल लॉम्बर थ्री प्रोडक्ट सॉरी प्रोडक्ट ID 3 हो गया और हीना खान यहाँ पर कर देते हैं अगले customer का नाम तो यह हो गया हीना खान और फिर इसी तरगे से अगला भी करेंगे तो यह कुल मिला के यहाँ पर भी हमारे पास तीन ही प्रोडक्ट है तो हम तीन ही यहाँ तो यहाँ पर यहाँ प्रोडक्ट वाली टेबल यहाँ रखेंगे और यहाँ इन तीनों पर टिक करेंगे अब नीचे देखें क्या लिखा हुआ यहां पर जाएंगे तो आपको प्लस का शाइन मिलेगा और यह वन-टू-वन में क्या होता है अगर बात करें वन-टू-मेनी की तो यह कैसे करना क्या है कि जैसे यह आप करका वाले टेवल पर आते हैं तो इसको क्या करिएगा अपका One tomorrow तो मेरे नहीं हो जाएगागा ठीक है देखे कैसे यहाँ पे फितकी करेंगे यह इसी प्री भी पर फिशाएने तुल क्रीट चले जाएंगे अ यहनगे वाते Tulsi पिर टीजा करेंगे अ Burst इसाल होगा तो चले जाएए अब यह रिलेशंसिफ तूसरी तूसरी का अब यह लिया इसे यह डिलीट हो जाएका रिलिशंस अप क्या करना है आब जो है सेम यही काम करिएगा आप देखे सारी चीजे चांज है ठीक है, सारी सीज़े चेंज हो चुकी है, यहाँ पर मैंने अभी थोड़ा पो चेंज़ेस किया है, जो आपको दिखाया है, अब यहाँ पर इसको रेलिशन से प्रीट कर रहे हैं, तो देखी यही वन टू मेनी हो जाएगा, तो बस यही तो डिफरेंस है, ठीक है, तो वन कर दिखने हैं, जो कि दूare बस्तुर yoga फ्क ओना।, कि यहाँ है, था !